नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आज के हमारे इस वीडियो में आज हम चर्चा करेंगे फॉर्स समेस्टर के बारे में आखिर क्या पढ़ना है, क्या कोर्स है, क्या सेलेवस है इन सभी के बारे में आज हम जानेंगे तो देखिए Diploma in Elementary Education जो अंट्रेंड टीचरों के लिए सरकार द्वारा प्रोग्राम लाया गया है ये दो येर का ये प्रोग्राम है जिसमें आपको चार समेस्टर होंगे फर्स्ट येर में दो समेस्टर, सेकर्ड येर में दो समेस्टर तो फर्स समेस्टर के बारे में हम बात करेंगे पहले समेस्टर में आपको तीन कोर्सेस पढ़ने हैं 501, 502 और 503 इससे related notes सभी language में आपके NIUS के website पे available है जितने भी regional languages हैं उन सभी language में available है आप Hindi और English में videos और lectures आप हमारे चैनल पे देख सकते हैं और notes भी आपको हमारे channel टेश्ट्यूब पे मिल जाएगी registration आपके कब से start होंगे first semester के लिए registration 1st January से लेके 15 January 2018 तक आपके registration स्टार्ट होंगे TMA, TMA आखिर क्या है ये TMA इसके बारे में हम जानेंगे TMA का full form होता है Tutor Marks Assignment आपको assignment मिलेगा जब आप study center पे जाएगे NIUS के study center से related मैंने videos बनाए हैं आप अपने channel पे जाके visit कर सकते हैं link आपको description में मिल जाएगी तो जब आप study center पे जाएगे तो आपको course 501, 502, 503 से related आपको modules दिये जाएगे और उन modules के उपर आपको assignment बनाने को कहा जाएगा उस assignment को आपको अपने center पे जमा करना होगा December 2017 से लेके जनवरी 2018 के बीच यह date है जमा करने का assignment और इस assignment से related आपको marks दिये जाएगे आप online भी से submit कर सकते हैं for TMA Award Tutor marks assignment Award February से March के बीच में देखिए आपके exams कब होंगे 26 फरवरी से लेके 28 फरवरी 2018 इन ही dates के उपर आपके exam होंगे 501, 501, 26 फरवरी को होगा 502, 27 फरवरी को होगा 503, 28 फरवरी को होगा देखिए आपके exam 100 marks के होंगे 100 marks यह आपके overall paper है जिसमें 70 marks के आपके theory paper होगी theory paper होगी 70 marks की याई 501 का जो paper होगा elementary education in India retrospect वो आपके 70 marks के होंगे जो 501 है जिसमें 15 आपको multiple choice question 15 very short answer question 10 short answer question और 2 long answer question यहीं आपका pattern होगा इसी से related आपसे question पूशे जाएंगे तो उमीद करता हूँ कि first semester से related सारी queries मैंने आप सभी के लिए solve कर दी आगे अगर आपको और भी question है तो आप हमें comment कर सकते हैं वीडियो को शेयर करें और एक और update fresh registration DLA का start हो चुका है मातर साथ दिनों के लिए तो यह breaking news है आप सभी के लिए और जो भी आपके रिष्टदार या teacher जो नहीं कर पाए हैं या अधरवाइस जिनोंने registration करा लिया था बड़ payment नहीं कर पाए थे वह जाए अब website पे और तुरंत अपना admission करें यह Diploman elementary education में एक historic program है और काफी successful है अभी तक तो आप जाए अपना registration कराए और हमारे channel पे आप comment करें अगर आपको कोई भी परशानी हो उस comment को हम जरूर से जरूर solve करेंगे वीडियो को शेयर करें सपोर्ट करें सब्सक्राइब करें चैनल को नन्यवाद जैहिंद